पोइंट एंड कोलिंग टेक्निक से खतम करें अपनी OCD कमपल्शन को जी हां दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नमस्कार दोस्तो एबी माइन ट्रेनिंग सेंटर की तब से माप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि पोइंट एंड कोलिंग टेक्निक के माध्यम से आप भी अपने OCD कमपल्शन को खतम कर सकते हैं OCD को जड़ से स्माप कर सकते हैं वीडियो काफी ददा इंट्रेस्टिंग रहने वाला है वीडियो काफी पॉल्टेंट रहने वाला है वीडियो में एक बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वस्ट है कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले क्यों कि ऐसे और भी बहुत सारे वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे आज का वीडियो हम शुरू करते हैं और जानते हैं कि पोइंट एंड कोलिंग टेक्निक के माध्यम से आप भी अपनी OCD कंपल्शन को किस तरीके से स्माप कर सकते हैं OCD में क्या होता है कि बार-बार आपका हाथ दोने का मन करता है मनत मांगने का मन करता है चड़ावा चड़ाने का मन करता है किसी सफेसिफिक जगह पे जाने का डर लगता है बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जिनके माध्यम से आपको ऐसा डर लगता रहता है कि बार-बार यह चीज मेरे साथ होगी अगर मननत नहीं मांगूगा तो मुझे सजा मिलेगी अगर मैंने दरवाजे को चेक नहीं किया तो हो सकता है वह खुला रह जाए तो कुछ हैन हो नहीं हो जाएगी मैंने पैसे गिनकर नहीं रखे तो पैसे कम हो सकते हैं ऐसे बहुत तरीके के आपके डाउट्स इसके अंदर चलते रहते हैं इन सबको आपको समझना होगा अब इसके अंदर मैं कंटैमिनेशन OCD का एक्जामपल लेकर के आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से पोइंट एंड कोलिंग टेकनीक के माध्यम से आप अपने OCD कंपल्शन को खतम करके OCD से रहत पा सकते हैं इसको आपको समझना पड़ेगा आपके मन में आया कि मुझे हाथ धोना है तो अब आप हाथ धोने के लिए गए जैसे ही आपने हाथ धोया आपके मन में आया और हाथ धों गंदगी लगी होगी ऐसे होगा वैसे होगा बार-बार हाथ दोने का मन कर रहा है आपका तो आपने आपसे बोलना है जोर से बोलना है मैं बार-बार हाथ धो रहा हूं मैं बार-बार हाथ धो रहा हूं या धो रही हूं इससे मेरे समय की पानी की और मेरी उर्जा की बरबादी हो रही है लेकिन मुझे इसकी जरूरत नहीं है और यह सब करके मैं अपनी उर्जा को अपने समय को और पानी को बरबाद कर रहा हूँ या कर रही हूँ कि इसको करने से मैं अपने आपको और ज्यादा दलदल में धकेल रहा हूँ या धकेल रही हूँ इस तरीके से आपने बोलना है इसको हम बोलते हैं point and cooling technique का आप इस्तेमाल करते हो मान करके चलो बार-बार भगवान से मननत मांगते हो गैस सिलेंडर को चेक करते हो पैसों को बार-बार गिनते हो यदि यह सब कर रहे हो न आप तो इसमें आप पोइंट एंड कोलिंग टेकनिक का इस्तेमाल करें एक्जामपल के द्वारा मैंने आपको समझा दिया है कंटैमिनेशन वाले के और इस तरीके से आपने इसको एपलाई करना है आपने इसाब से और एपलाई करके इसका रिजुर्ट देहिए कंटिन्यू आप इसको 20-25 दिन एपलाई करिए दूसरे दिन से result मिलना शुरू हो जाएगा प्रन्तु 20-25 दिन आपने apply करना है क्योंकि problem को आपने जड़ से smart करना है यदि आप 20-25 दिन continue इस तरीके का प्रयास करते हो तो आपकी OCD जड़ से smart हो जाएगी आज की यह technique काफी effective technique है मातर इस वीडियो को देख करके छोड़ना नहीं है इस technique को apply करना है 100% आपको result मिलेगा और result मिलने के बाद मुझे comment करके बताना है कि हाँ technique वास्तव में काम कर रही है यदि आप वीडियो अच्छी लगी हो तो इससे like करें चैनल को subscribe करें और हाँ आपको भी OCD, anxiety, depression, phobia, insomnia, hypochondria, stress, overthinking, depression कोई भी मानसिक समस्या है दिये गए नमरों पे call करिए online, offline हमारे साथ जुड़िए हमारी मदद लीजिए आज के इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद